मैं हूं नितेश और आपका स्वागत है NK LifeScience channel पर। Jharkhand B.Ed के लिए कितना स्कॉलरशिप मिलता है, सबसे पहले बात कर लेते हैं किनको किनको स्कॉलरशिप मिलता है। तो यहाँ पर आप यदि जनरल कैटेगरी से हैं तो आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा। यदि आप ईडब्ल्यूएस बना लेते हैं तब भी आपको स्कॉलरशिप नहीं मिलेगा। स्कॉलरशिप सिर्फ और सिर्फ ओबीसी वालों को मिलता है, एसटी और एससी, ये तीन ही ग्रुप के बच्चों को स्कॉलरशिप दिया जाता है। तो यहाँ पर आपको पता चल गया किनको किनको स्कॉलरशिप मिलता है। अब यहाँ पर सबसे पहले बात कर लेते हैं गवर्नमेंट B.Ed College में कितना स्कॉलरशिप मिलता है। तो यहाँ पर बता दूँ, गवर्नमेंट B.Ed College में एसटी और एससी ग्रुप से आपका करीबन बारह हज़ार के आसपास फ़ी लिया जाता है दो साल का, और जनरल कैटेगरी से करीबन बीस हज़ार तक का फ़ी लिया जाता है। इसी में आपका ओबीसी भी आ जाएगा जनरल में ही फ़ी स्ट्रक्चर के मामले में। तो ये आपका फ़ी स्ट्रक्चर हो गया। अब स्कॉलरशिप कितना लिया मिलता है, तो यहाँ पर एसटी और एससी ग्रुप को आपका स्कॉलरशिप अठारह हज़ार तक मिलता है, दो साल का बता रहा हूँ, और ओबीसी को मिलता है आपका सोलह हज़ार। अब बच गया जनरल, तो उनको स्कॉलरशिप नहीं मिलता है। अब बात कर लेते हैं सेमी गवर्नमेंट और Private का। तो Private हो सेमी गवर्नमेंट हो, कितनों भी फी स्ट्रक्चर हो उसे फ़र्क नहीं पड़ता है। अभी दो हज़ार इक्कीस से लेकर के तेईस का जो सेशन है उसमें आ, कोई भी फी स्ट्रक्चर हो, आपसे डेढ़ लाख लिया जा रहा हो, दो लाख लिया जा रहा हो, तीन लाख लिया जा रहा हो, चार लाख लिया जा रहा हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। पर ईयर करके अड़तीस हज़ार दिया जाता है ओबीसी को, और एसटी एससी के लिए, एसटी एंड एससी के लिए है चालीस हज़ार। तो ये स्कॉलरशिप दिया जाता है सेमी गवर्नमेंट और Private में पढ़ने वाले बच्चों को। यहाँ पर ओबीसी और जनरल से एसटी एससी का दस हज़ार कम लगता है फी और स्कॉलरशिप दो हज़ार ज़्यादा आता है। तो इस बात का आप ध्यान रखेंगे। अभी जो आ, जो कॉमन फी स्ट्रक्चर अभी आपको देखने को मिलेगा वो एक अभी जो दो हज़ार इक्कीस सेशन है, दो हज़ार इक्कीस तेईस सेशन, उसमें जो है fee structure semi government Vinoba Bhave university के अंतर्गत नब्बे हज़ार लिया गया है ओबीसी और जनरल से, और एसटी एससी से लिया गया है अस्सी हज़ार रुपये। इसको बढ़ा करके एक लाख तीस हज़ार कर दिया जाएगा इस 2022 सेशन से, तो इसका ध्यान रखिएगा। और एक बात आपको जानकारी देना चाहूँगा, 2022 में जो स्कॉलरशिप है इस कल्याण का, इसको बढ़ा दिया गया है। तो अब जो 2022 सेशन से है वो जेन ओबीसी हो या एसटी एससी हो, उसका स्कॉलरशिप ज़्यादा बढ़ के आएगा, क्योंकि हर जगह फी स्ट्रक्चर बढ़ गया है तो स्कॉलरशिप को भी बढ़ा दिया गया है। तो अब यहाँ पर ओबीसी का जो करीबन पचास हज़ार तक आएगा और आपका एस टी एस सी का बावन हज़ार तक आ सकता है। स्कॉलरशिप फी स्ट्रक्चर बढ़ा है और स्कॉलरशिप बढ़ा है इसके कारण। तो यही अपडेट था। और भी कुछ स्कॉलरशिप से रिलेटेड जानकारी चाहिए तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। Thank you, signing off.